नमश्कार दोस्तों आप देख रहे हैं गुरू जी हो आपका दोस्तों सुर्जर जार्व कि आपे लेक्ट में बैठा रह जो क्ति हैं परक शाणल बारे होना यहां भीद Cristo छा पत्सुत क hoorakा किंशी वरूरगरर कॉसरा से अंपने इस सभी सकता ह姓 में इछ इस वीडियो मन्त तक क्योंकि आपको बहुत ही कमाल की जानकारी मिलने वाली है तो नमशकार जी सर अपना नाम बता परीचे बताओ कंपनी का नाम बताओ कपूर एगली कल्चर हमारी कंपनी का नाम हा सिरसा जिला हर्याना मंडी काला वाली ठीक है अब बात कि जाए सर तो हैवी चादर में बनाया जाता है और हैवी कंप डाला हमने जो भी तो मैं चाहता हूं दोस्तों थोड़ा सा पांस के इसकी क्वालीटी के बारे मापको बताया जाए कि अभी जैसे कपूर सिंधी बता रहे हैं कि इन्होंने हैवी मेटरिल में यूज़ गर सबसे पहले किसाइज किया है साइज तो 3 फुट से लेकिसवा 3 फुट साभे 3 फुट हो जाता है ठीक है अब इसमें जो लगने वाला लोहा उसके गेज की बात की जाए तो कितने गेज का लोहा अपन लगा रहे हैं जे 10 गेज का है तुट्छी आप चादर में और आठ गेज इसके पिन बोश लगाते हैं यह भी हाड लगाते हैं और उपर पती लगा के फिर बेस को बैड़न करते हैं वो डबल स्प्रिंग की है जे लगता है इसका बड़ा चोटा होता है मतलब एक राम से लॉक लग जाता है जब यह यह लोग उटोमेटिक वाला जब लगे तो ट्राली में माल गिरता है गिरते हैं आपका सई जगा पर आ जाता है अब जैसे पीछे की तरब देख चलें उससे पहले मैं यह बत पूछना चाहता हूं जैसे यह क्यों लगाई गई जैसे लोडर तो वैसे मिटी उटा कर बलेगा यह दार लगा कि आजे पका बलेट लगाते हैं जी प सवादो डाइफुट के आसपास के बकेट आपको मिल जाएगे तीन बाई सवादो फुट तो आराम से बहुत ज्यादा माल तरह में आप रेत बज़ी रोडी वगएरा कुछ भी उटाना गिट्टी वगएरा जो उटानी रहती वह आराम से उटा के अपना काम बड़ी आसा में इसकी किम्मत में तो मुलब हजा हो गुणा गंतर आजाता है यह लटा है यह देख सकते हैं यह लटा लग है यहां से एक सपोर्ट का पत्ता नीचे से जा रहा है जो आगे तक जा रहा है ताकि जब वजन आता है तब किसी परकार का बेंड नहीं आया है अपर दूसरी बात है कि पत्ती लगाई है विटराली के साथ नहीं लगती कोई मिस्तरी नहीं लगाता हम लगते हैं इसके लिए पंप कराड़नीखराब होती और जो पंप इसमें जबी कई कई ढौ दालते हैं और पक्के पिन बुश डालते हैं इसमें और यह माड़ल प्रॉली खाली करने का लिवर आपको यहां पर दिख रहा है लेकिन जब यह बकेट उपर होके जाएगा तो बिल्कुल यहां पर आ जाएगा आराम से ड्राइवर के हाथ में पकड़ के जैसे ही खीचेगा बकेट ट्राली में खाली हो जाएगा काभी शांदार लेगा है पंप के साथ ऑपरेट हो रहा सबसे बढ़ी आसानी के साथ चलेगा प्लस किसी परकार का लिप्ट में भी लोड नहीं आरा सीरा हिच में लग रहा है तो मलब वाइब्रेशन वग कर दो एक किसान बढ़ी के लिए चुप संटार लेइए खाड़ी साहर का बन जाता है यह इसका सय बड़ा करना यह लट्दा लंबा करना है इसमेंश में पंप हाई स्वीड का डालना है चाली वाढ़ा सिंगल स्प्रेंग कर देते हैं 25 सब फॉड़ा वाढ़ा चार्च हो जाता है और चाली बाными का चार्ज नीची नहीं जो ट्रांसपोर्ट से उ सटोन nis चाली चार्डा कर दो तुम प्रभाक यूडां आतiac कर दो ट्रांसपोड मेंगा ओडाओ चैपी में जो ट्रांसपोर्ट का चार्ज ग्राह ने जो भी रेट बताई वह कानवाली में आपकी शोब की रेट है जो ट्रांसपोर्ट का जो खर्चा है और ग्रेट एक है जैज में एक नर्वाथ यहां लगेगा दूर यह लग जाएगा हाँ ऑनलाइन बुक गराना है फाउन ते तो दस हजार अडवांस लेंगे बाकी का पैसा ट्रांसपोर्ट पे माल देखके उसके बाद खाते में लगा देना ना लग कि आप यह कह रहें कि 10,000 रुपे वो बुकिंग एमाउंट आपको बेज़ेंगे उसके बाद में यहां से आप मशिन रेडी करके डिस्पेस करेंगे जब मशिन उनके पास पहुंच जाएगी उसके बाद ही मैं उनको पैमेंट करना है उसके बाद ट्रांसपोर्ट पे माल देखके आप पैमेंट कर निकालना है इस इच को उसी में फिट करना है जो कसान लोगा जांको एक चलाता है उसको हर आदमी को नौल्ज है यह दिक्कत फ्रेंट में आ सकते लेकिन इसमें बेक में तो कहीं आने का कोई सवाली नहीं उड़ता कोई डिक्कत बादी बात निये तो हम रोज बनाते हैं र और से ना काम कर लेता क्या करता वो तो देखो आपकी स्पीड पर निर्भर करेगां को दो कि अधे चलाता है कितने इसकी अधर हो जाते हैं सई Benjamin करने के और जगे और कंडिशन पर निरबर करेगा लग जाना है जैसे ड्राइबरा तो पांच-चार मिन्ट में चाहर्म लोड हो जाती है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको गर बेटे होम डिलेवरी के साथ यह मशीन मेली रही है तो इस मशीन को खरीदना चाहते तो मैंने बताया कि आप खरीद लीजे और ऐसे वीडियो हमेशा देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके पास आए इस बेल आइकन को दमाना ना भूले तक कि आपको खेती किसानी के इसी वीडियो हमेशा यहां पर मिलते रहते हैं और मिलता हूं दोस्तों बहुती जल्द एक नए वीडियो में जब तक के लिए जवान जए किसान